नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने टैली प्राइम सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना सीखा था और उसे इंस्टॉल करना सीखा था। इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं, टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में कंपनी Create करना सीखने वाले हैं, Shut कंपनी करना सीखने वाले हैं, कंपनी सेलेक्ट करना सीखने वाले हैं और कंपनी को अल्टर करना सीखने वाले हैं। कुछ शॉर्टकट कीज भी हैं जो टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में यूज होने वाले हैं, जैसे कि आपको अगर, अगर, अगर टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में कंपनी Create करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है, ऑल्ट प्लस के, यानी अल्ट के साथ में आपको के प्रेस, के की प्रेस करना है और Create जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करना है। अगर कंपनी Shut करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल प्लस एफ थ्री। अगर कंपनी सेलेक्ट करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है, ऑल्ट प्लस एफ थ्री। अगर कंपनी अल्टर करना है, यानी पहले से कंपनी बनी हुई है उसको चेंजेस करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है, ऑल्ट प्लस के और अल्टर ऑप्शन सेलेक्ट करना है। चलिए देखते हैं कि टैली कंपनी में हम कंपनी Create कैसे करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन, तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको टैली प्राइम सॉफ्टवेयर का जो ये आइकॉन दिख रहा है डेस्कटॉप के ऊपर उसे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद टैली प्राइम सॉफ्टवेयर जो है वो इस तरह से ओपन होगा। ये देखिए आपके सामने एक स्क्रीन आया है, उस पर आपको सेलेक्ट कहाँ करना है, हमको जस्ट सीखना है तो कंटिन्यू एजुकेशनल मोड पे क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से ये टैली प्राइम सॉफ्टवेयर जो है ये ओपन हो गया है। सबसे पहला ऑप्शन हम लोग क्या सीखने वाले हैं, सबसे पहला ऑप्शन हम लोग सीखने वाले हैं Create कंपनी। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, आ, मैं मैनुअली सिखा रहा हूं आपको, आप शॉर्टकट की भी यूज कर सकते हैं। तो कंपनी ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हैं, वहां पे आपको Create ऑप्शन दिखेगा, जस्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको एक फिलअप करने के लिए पूछेगा, यानी company creation का एक स्क्रीन दिखेगा आपको। ये company creation का स्क्रीन है, वहां पे कुछ चीजें फिलअप करनी होगी, जैसे कि कंपनी का नेम, सपोज मैंने यहाँ पे Raja enterprises private company private limited ऐसे मैंने टाइप किया। मेलिंग नेम भी वही आएगा, address twenty three A B C society, enter मार के आप आगे जा सकते हो, आदर्श नगर, इंटर मार के आप आगे जा सकते हो।
Malad east, enter मार के आप आगे जा सकते हो, mumbai. बस मुझे इतना ही टाइप करना है एड्रेस, तो बस इतना टाइप करके आप एंटर मार दीजिए और एक बार और एंटर मारेंगे तो स्टेट ऑप्शन पे चला जाएगा। आप स्टेट टाइप भी कर सकते हैं या लिस्ट में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने महाराष्ट्र सेलेक्ट किया यहाँ पर क्योंकि मुझे महाराष्ट्र के लिए काम करना है, तो महाराष्ट्र के हिसाब से मैं कंपनी Create करूंगा। पिन कोड नंबर मैं डाल देता हूँ, malad ईस्ट का पिन कोड नंबर है four zero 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 nine seven, enter. Telephone number, अगर कोई मोबाइल नंबर टेलीफोन नंबर डालना है तो डाल सकते हो, मैं यहाँ पे डालूंगा नहीं। लेकिन आप कैसे है, जहाँ पे भी किसी के लिए टैली के लिए सॉफ्टवेयर काम कर रहे हैं या खुद के लिए काम कर रहे हैं तो पूरा डिटेल अच्छे से फिलअप करके लीजिए। यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग, यानी कि फाइनेंशियल क्या होता है कि एक अप्रैल से आपका फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है और अगले साल थर्टी फर्स्ट मार्च तक वो जो ईयर है वो उसका एंडिंग ईयर होगा। तो फाइनेंशियल ईयर कुछ भी नहीं करना, जैसा है वैसा ही रहने दीजिए। बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम जैसा है वैसा रहने दीजिए। अगर आपको सपोज आपका फाइनेंशियल ईयर फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है लेकिन आपने बुक जो है सितंबर मंथ से स्टार्ट किया तो आप फर्स्ट सितंबर यहाँ पे डाल सकते हो। यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं करूंगा, जस्ट इंटर प्रेस करूंगा, इंटर इंटर, और यहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए पूछेगा तो मैं यहाँ पे एक्सेप्ट बटन पे यस ऐसे क्लिक कर दूंगा। यस करने के बाद आप यहाँ पे इंटर इंटर मारिए। अगर आपको जीएसटी यस करना है, यानी आपके आपको अगर जीएसटी एप्लीकेबल है तो आप यस कीजिए, अगर नहीं है तो नो। तो मैं यहाँ पे नो एन ऐसे लिखूंगा, एन टाइप करूंगा और एंटर मारूंगा, एंटर, और यहाँ पे एक्सेप्ट यस बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा। तो इस तरीके से हमने राजा इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनी है वो Create कर ली है। पहले से एक कंपनी Create थी gyanganga infotech, एक और कंपनी मैंने Create की है राजा इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड। अब ये इस तरह से हमने सीखा कि कंपनी कैसे Create करते हैं टैली प्राइम के अंदर। अब हम सीखेंगे टैली टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में कंपनी Shut कैसे करते हैं। शॉर्टकट की से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मैनुअली करके आपको दिखाऊंगा। आप दो तरीके से कंपनी Shut कर सकते हैं। आप या तो कंपनी में जाइए, यहाँ पे कंपनी ऑप्शन में जाइए और Shut कंपनी पे क्लिक कीजिए, या शॉर्टकट की भी आप प्रेस कर सकते हैं। जो कंपनी ओपन है वो दिखेगा, आप जस्ट उस पर क्लिक कीजिए और इंटर प्रेस कीजिए, कंपनी Shut हो गया है। अब यहाँ से भी देखो राइट हैंड साइड में आपको F3 कंपनी ऑप्शन दिखेगा, वहां पे जाके आप Shut कंपनी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये कंपनी Shut होगा। लेकिन ये लास्ट कंपनी, इसके इस और कोई कंपनी का लिस्ट नहीं दिख रहा है। जैसे आप Shut करेंगे तो यहाँ पे यस नो ऐसे पूछेगा, जस्ट यस पे क्लिक कीजिए। जैसे ही सारी कंपनी Shut हो जाएंगी तो इस तरह से ऑप्शन दिखेगा, यानी कि कंपनी के लिस्ट दिखेंगे और यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखेगा। आप create company, select company, specify path या सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, इस तरीके से आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। नॉर्मल कोई भी एक कंपनी आप जस्ट एक क्लिक कीजिए और एंटर मारिए। देखो इस तरीके से हमने एक कंपनी सेलेक्ट की है। और कंपनी आपको सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पे भी जा सकते हैं कंपनी ऑप्शन पे, सेलेक्ट ऑप्शन, उसका शॉर्टकट की है ऑल्ट प्लस एफ थ्री।
आपके सामने लिस्ट आएगी, जो भी आपको कंपनी ओपन करना है जस्ट उस पर क्लिक कीजिए और एंटर मारिए। दूसरा तरीका क्या है सेलेक्ट कंपनी का, आप यहाँ पे राइट हैंड साइड में देखो F3 कंपनी ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कीजिए। वहां पे आपको सेलेक्ट कंपनी ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कीजिए, एंटर मारिए। एंटर मारने के बाद आपको कंपनी के लिस्ट दिखेंगे, वहां पे जो भी कंपनी आपको सिलेक्ट करना है उस पर क्लिक कीजिए। देखिए इस तरीके से आप आपका जो कंपनी है वो सेलेक्ट हो चुका है। बट इस ये तीन कंपनी यहाँ पे सेलेक्ट हुई है, बट इसमें से एक्टिव कंपनी क्या है, gyanganga infotech. बट अगर मुझे नेशनल इंटरप्राइजेस जो कंपनी है वो सिलेक्ट करना है तो जस्ट उस पर क्लिक करना होगा। देखिए ये अभी एक्टिव कंपनी जो हो गया नेशनल इंटरप्राइजेस हो गया। आप इस तरीके से क्लिक करके कोई भी कंपनी को एक्टिव कर सकते हैं, उसी में ही आपका जो भी ऑप्शन है काम करेगा। अब कंपनी ओपन हो चुका है, अब हम इसे शट करना कर, सीखेंगे। यानी अब हम क्या सीखने वाले हैं, कंपनी को शट करना। ऑलरेडी मैंने बताया, फिर से एक बार बताता हूँ। कंपनी शट करने के लिए आप यहाँ पे भी जा सकते हैं और यहाँ पे भी जा सकते हैं। कंपनी पे जाइए और शट करना, और कोई भी एक कंपनी सेलेक्ट कीजिए और एंटर मारिए। मान लो मैंने मुझ, कोई कंपनी मैंने Create किया, उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, यानी बदलाव करने हैं, तो अब मैं क्या बताने वाला हूं आपको, अल्टर कंपनी। उसका शॉर्टकट की क्या है, ऑल्ट प्लस के और अल्टर। मैनुअली करके दिखाऊंगा मैं आपको। यहाँ पे आपको कंपनी पे ऑप्शन पे जाना है और वहां पे अल्टर ऑप्शन पे जाना है। कौन सी कंपनी को आपको अल्टर करना है, सपोज नेशनल कंपनी ओपन है और नेशनल इंटरप्राइजेस के अंदर मुझे कुछ मोबाइल नंबर में चेंजेस करना है, तो नेशनल इंटरप्राइजेस मैंने क्लिक किया तो उसका जो भी मैंने टाइप किया हुआ था उसका एड्रेस, उसका स्टेट, कंट्री, मोबाइल नंबर सब दिखेगा। अगर आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है तो वहां पे क्लिक कीजिए और जो भी आपको चेंजेस करना है आप चेंजेस कर सकते हैं। इंटर इंटर मार के फिर उसको एक्सेप्ट करना होगा आपको, इंटर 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 इंटर। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करोगे तो चेंज नहीं होगा, इसलिए आपको एक्सेप्ट करके उसको चेंजेस करना होगा। ओके, अभी यहाँ पे देखो क्रॉस बटन है, इस पे क्लिक करेंगे तो मेन स्क्रीन पर आ जाएगा। ये टैली प्राइम का जो है मेन स्क्रीन है। शॉर्टकट की उसके लिए स्केप बटन है, आपके कीबोर्ड पे स्केप बटन होगा, उस पर भी क्लिक करके आप बैक ऑप्शन पे जा सकते हैं, या जो भी ऑप्शन है उसको कैंसिल करके आप बैक स्क्रीन पे जा सकते हो। तो इस तरीके से हमने क्या सीखा इस वीडियो के अंदर कि टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में कंपनी Create कैसे करते हैं, कंपनी को शट कैसे करते हैं, कंपनी सेलेक्ट कैसे करते हैं और कंपनी को अल्टर कैसे करते हैं। टैली प्राइम सॉफ्टवेयर अगर समझो क्लोज करना है तो यहाँ पे क्रॉस बटन है, वहां पर क्लो, उस क्लोज बटन पे क्लिक कर सकते हो या फिर क्विट बटन है उस पर भी क्लिक करके आप यस कर सकते हो। तो इस तरीके से हम टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में कंपनी Create कर सकते हैं, शट कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं, अल्टर कर सकते हैं और टैली प्राइम सॉफ्टवेयर को हम लोग क्लोज भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.